हेलो एवरीवन, फाइनली यार एक और अच्छा फॉर्म आ चुका है। इससे पहले IISER, आई आई टीज़ इतने फॉर्म आ रहे हैं, तो प्लीज़ बी केयरफुल यार, कोई भी अच्छा फॉर्म मिस नहीं होना चाहिए। चलो आप जल्दी से देखो जिससे आपको समझ में आए कि क्या है फॉर्म, क्या है एलिजिबिलिटी, देखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। चलो मैं इधर साइड में आ जाता हूँ और आपको मेन मेन पॉइंट ज़रूर बताता हूँ जिससे कि this information is for you. तो समर प्रोग्राम है 2023 एंड 24, कहाँ पे? NISER Bhubaneswar. देखो ये सब ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट हैं, बहुत ही अच्छी जगह है काम करने के लिए। फेलोशिप भी मिलती है, अगर आपने थोड़ा सा भी कुछ एलिजिबिलिटी क्वालिफाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे आराम से एडमिशन मिलेगा। स्कूल्स कौन कौन से हैं? Biological science, chemical science, computer science, earth planetary science, humanity. यार ह्यूमैनिटी वाले मेरे को बहुत कमेंट करते हैं, नीचे मैसेज करेंगे सर ह्यूमैनिटी का तो है ही नहीं, और फिर रोने जैसे इमोजीज़ भी बना देते हैं। बट अब तुमको हंसने वाला इमोजीज़ बनाना होगा ह्यूमैनिटीज़ एस्पायरेंट्स, ठीक है? कमेंट ज़रूर करोगे क्योंकि ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंस का भी स्कूल इसमें है। फिजिकल साइंसेज, चलो अब देख लो मिनिमम एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी तुमने सभी लोगों ने क्वालिफाई कर ली क्योंकि सिर्फ 60% मार्क्स इन्होंने मांगा है, या फिर इक्विवेलेंट जीपीए, इक्विवेलेंट सब में। बायोलॉजिकल साइंस में आपने कोई भी लाइफ साइंस का कोर्स हो, साइंस का कोर्स हो, एग्रीकल्चर का कोर्स हो, वो आपने कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। सिमिलरली केमिकल साइंसेस का आप एलिजिबिलिटी देख लो, कंप्यूटर साइंस सबका सेम है, आप एलिजिबल होगे। ये है सबसे इम्पॉर्टेंट रिक्वायरमेंट, जो नेशनल लेवल क्वालिफिकेशन होना ज़रूरी है। आपने कुछ भी पास किया हो, like U G C, C S I R, NET, L S, J R F है तो नहीं, कोई बात नहीं, एल एस से भी काम चल जाएगा। गेट, जेस्ट, जी पैट कुछ भी क्वालिफाई कर रखा है तो ये यार देखो ज़रूरी है इसके अंदर। तो हर स्कूल में अलग-अलग क्राइटेरिया है, मेंशन कर रखा है उन्होंने, तो उसके अकॉर्डिंग आप ज़रूर देख लो यार। अगर क्वालिफाई नहीं होगे तब अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये एक गंदा सा रूल है H N H B N I ordinance के अकॉर्डिंग। ये लोग इंस्पायर डॉक्टोरल फेलोशिप को बोल रहे हैं कि आपको रिटन एग्जामिनेशन देना पड़ेगा। दैट मीन्स कि वो लोग को एग्जाम्प्टेड में नहीं काउंट कर रहे, and this is very strange. मेरे को तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तो I suggest जो लोग, अ, डी एस टी इंस्पायर वाले हैं वो इनको मेल ज़रूर करें और फॉर्म भी अप्लाई करें। देखो जब तक तुम लोग ऑब्जेक्शन नहीं करोगे तो कोई नहीं सुनने वाला, ठीक है? तो ये चीज़ ज़रूर करो। अब बात आती है फेलोशिप की, तो आपने चाहे एल एस निकाला हो चाहे गेट निकाला हो, आपको पूरी फेलोशिप NISER देने वाला है, thirty one thousand, thirty five thousand, got it. ये सारे इन्होंने रिसर्च एरिया और कौन इस पे काम कर रहा है बहुत ही क्लियरली मेंशन कर रखा है। देखिए डॉक्टर अब्दुर है ना, डॉक्टर, अ, अनिरुद्ध, डॉक्टर चंदन, डॉक्टर देबाशमिता, तो ये सारे लोग कैंसर बायोलॉजी पे काम कर रहे हैं, कोई बैक्टीरियल सेल मेम्ब्रेन पे काम कर रहा है, कोई इम्यूनिटी पे काम कर रहा है, मैकेनिज्म पे, मतलब बहुत अच्छा लेवल का वर्क है। एंड अगर आप वेबसाइट विजिट करना चाहते हो कि स्पेसिफिकली क्या फाइंडिंग्स हैं, वो सारी चीज़ें भी आप देख सकते हो।
तो ये सारे स्कूल्स के जो जो लोग जिस जिस पे काम कर रहे हैं आप देखिए, उनसे अप्रोच करिए, उनको मेल करिए, जिससे कि आपका इंटरव्यू के टाइम में यार दिक्कत ना हो। मैं तो हमेशा बोलता हूँ यार, आप लोग जितना अप्रोच कर सकते हो अप्रोच करो, उनको अपने बारे में बताओ, अपने इंटरेस्ट के बारे में बताओ, तो उनको ये लगेगा कि स्टूडेंट सीरियसली इंटरेस्टेड है। अब अप्लाई कैसे करना है, सिलेक्शन कैसे होगा, सिलेक्शन आपकी मेरिट बनेगी on the basis of your academic performance, और दूसरी चीज़ आपके जो आपने नेशनल लेवल क्वालिफाई किया उसके ऊपर फिर इंटरव्यू होगा, मे बी रिटन टेस्ट हो, शायद ना हो, और उसके बेसिस पे आपको बुलाया जाएगा वहाँ पे इंटरव्यू के लिए, और आने जाने का टिकट का पैसा भी मिलेगा। वेल एंड गुड, बढ़िया है यार, ये भी दे रहे हैं, अच्छी बात है। तो देखो जितने अच्छे इंस्टीट्यूट हो सकते हैं ना, ये सारी फैसिलिटी देख के ही समझ आता है कि these are the best institutes. तो एप्लीकेशन अप्लाई करो, और कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस किसी भी कैंडिडेट से NISER नहीं मांगता, उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है। NISER does not demand any application fees from the candidates who apply for the PhD program. यार अब तो खुश हो गए तुम लोग। लास्ट डेट देख लो, 30 अप्रैल है, अभी से स्टार्ट हुआ है, शॉर्टलिस्टिंग मई में आ जाएगी, फिर उसके बाद अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज आपके इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएंगे। So all the very best. Thank you for watching the video. Do not forget to subscribe the channel and hit the like button. Telegram group पे यार ज्वाइन कर लो, सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, देख के स्किप करोगे तो नेक्स्ट टाइम मेन नोटिफिकेशन हो सकता है तुम्हारी फेलोशिप से रिलेटेड हो, हो सकता है तुम्हारे कुछ और फ़ायदा का हो, वो मिस ना हो जाए। सो चलो बाय बाय, टेक केयर, जल्दी से अप्लाई करो, कोई भी फॉर्म मिस मत करना।